जीवन में सभी आगे बढ़ना चाहते हैं, अपने लक्ष को प्राप्त करना चाहते हैं, सफलता पाना चाहते हैं, किन्तु सभी ये नहीं कर पाते हैं। फिर जुड़ जाते हैं उस प्रयास में कि ढून ले वो कारण जिसके कारणियां सपल हुए अब उसमें भी अधिकतर लोग गलत चैन कर जाते हैं अब यदि इस बात को मैं आपको विस्तार में समझाओं तो बात कुछ यूँ है यदि मेरे दातों में पीड़ा है तो पेट दर्थ का काड़ा पीने से कुछ नहीं होगी यदि नीव में समस्या है तो मैं शिखर को कितना भी सजा लूँ भवन तो गिरेगा है यदि हम जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं तो कारण हमारे पाव की मोच नहीं हमारी छोटी सोच है यदि हम अपना भाग्य अपना भविश्य नहीं लेख पा रहे हैं तो इसका कारण टूटी हुई कलम नहीं औरों से जलन यदि माहान कार्य करने के पश्चाद भी यश्प्राप्त नहीं हो पा रहा तो इसका कारण तन का आलस नहीं मन का लालच है इसलिए सर्व प्रथम अपनी असफलता का कारण उचित प्रकार से समझे और फिर उचित प्रकार से उस दिशा में प्रस्थान करे आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी कोई आपको रोक नहीं पाएगा बस प्रीम से कहते रहा राधे राधे